Right, backtracking and recursions की प्रॉब्लम को हम देख रहे हैं और एन क्वीन प्रॉब्लम्स के अंदर हमने Recursion और backtracking का कॉन्सेप्ट देखा, फिर रैट इन द मेज पे देखा। थर्ड एक प्रॉब्लम है जो Sudoku गेम कहलाता है, इससे हम डिस्कस करेंगे कि Recursion और backtracking इसमें किस तरह से इस्तेमाल हुआ। तो रिलेटेड इससे प्रीवियसली तमाम वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं, Fahad Hussain C S search करने के बाद आप चैनल पर आएंगे, इसके प्लेलिस्ट पर आकर मौजूद डिफरेंट डिसिप्लिन्स की वीडियोस को वो ईज़ आप वॉच कर सकते हैं, जबकि कंटेंट रिलेटेड मटीरियल मेरे ब्लॉग fahadhussaincs blogspot dot com पर। तो एक ऐसा मैथमेटिकल पजल जो कुछ बेसिक रूल्स को फॉलो करता है और उन रूल्स में बेसिक रूल ये है कि जो ग्रिड या two dimension of arrays values यहाँ पर मौजूद होंगी वो नंबर ऑफ ग्रिड्स पे नाइन बाई नाइन की, राइट। उस नाइन बाई नाइन की ग्रिड्स में कुछ ऐसी जगहें होंगी या ऐसे ग्रिड्स होंगे जिसमें वैल्यूज ऑलरेडी असाइन होंगे और कुछ ब्लैंक होंगे। तो इन ब्लैंक्स वैल्यूज़ पर हमें वन से लेकर वन से नाइन तक की वैल्यूज़ लिखनी पड़ेगी, ठीक है। यानी इस ब्लॉक में वन टू नाइन के दरमियान कोई भी वैल्यूज़ लिख सकता हूँ, ठीक है। और इसी तरह से हम तमाम ग्रिड्स को फिल करें। सेकंड पार्ट इस रूल का ये आता है कि इस नाइन बाई नाइन की ग्रिड में इसे सब ग्रिड्स में डिवाइड किया गया है, जिसे हम थ्री बाई थ्री कहते हैं। यानी ये एक ग्रिड्स का कॉम्बिनेशन है जो थ्री बाई थ्री का है, फिर नेक्स्ट है, फिर नेक्स्ट है। तो इस तरह से नाइन ग्रिड्स होंगे जो थ्री बाई थ्री, ठीक है, one two three and three three and nine. अब रूल्स ये कहता है कि कुछ नंबर्स इसमें ऑलरेडी मौजूद हैं और कुछ आपने लिखने हैं जो कि वन से नाइन के दरमियान होंगे। तो जो नंबर आप किसी भी एक ग्रिड में लिखते हो, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर वन लिखता हूँ, तो इसके लिए ज़रूरी है कि जिस रॉ पे मैंने वन लिखा है इसमें मोर देन वन मौजूद ना हो, जो कि ऑलरेडी ही है कि यहाँ पर कोई वन मौजूद नहीं, और जिस कॉलम में मैं मौजूद हूँ वहाँ पर भी वन नहीं होना चाहिए। अब साथ ही साथ जिस सब ग्रिड के अंदर आप मौजूद हैं उस ग्रिड में भी सिर्फ वंस एक ही दफ़ा होना चाहिए, यानी यहाँ पर, यहाँ पर या यहाँ पर ये जो वैल्यूज़ हमें असाइन की गई है वहाँ पर भी वन मौजूद ना। सेम लॉजिक सेकंड ग्रिड के लिए इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर आता हूँ तो यहाँ पर मैं वन दोबारा नहीं लिख सकता क्योंकि ना सिर्फ इस रॉ में मौजूद है बल्कि कॉलम पे भी ऑलरेडी मौजूद है। तो क्या मैं यहाँ पे टू लिख सकता हूँ? जी बिल्कुल टू लिख सकते हैं, क्योंकि ना सेम रॉस पे और ना ही सेम कॉलम्स पे। तो ये तीन चीज़ें हमें देखनी होंगी, जिस ग्रिड में मौजूद है जहाँ पर आप वैल्यूज़ लिख रहे हैं सेम रॉ एंड कॉलम में वैल्यूज़ ना हो, और जो सब ग्रिड है थ्री बाई थ्री का उस नाइन्थ वैल्यूज़ में कोई भी वैल्यूज़ उसके बराबर या आ, उसके अलावा ना हो जो यहाँ पर लिखी जाए, ठीक है। तो ये हो गई बेसिक Sudoku की डेफिनेशन। अब रिकर्जन्स में और backtracking का यहाँ पर इस्तेमाल इस तरह से होगा कि हम Recursion के ज़रिए से, हम जानते हैं कि जो काम आइटरेटिव वे से किया जा रहा होता है वही चीज़ें हम Recursion के ज़रिए से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर बार बार वैल्यूज़ को जो कि वन से नाइन के दरमियान होगी हम उसे असाइन कर रहे होंगे, ठीक है। और असाइन करने के बाद हमारा बेसिक गोल क्या है? बेसिक गोल ये है कि तमाम जो एम्प्टी ब्लॉक है, ठीक है, जो बॉक्सेस हमें दिए गए हैं उन पे तमाम पर वैल्यूज़ आ जाए, ठीक है, और वो इन तीनों रूल्स को फॉलो करे जो अभी हमने डिस्कस किया। अगर हम successfully based on the rule इन तमाम एम्प्टी ग्रिड को फिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो which mean we are successfully completed the Sudoku puzzle, right? Hope you understand कि बेसिक लॉजिक्स इसकी क्या थी और उसकी बेसिक रूल्स क्या थे। Recursion के ज़रिए से, जैसा भी हमने यहाँ पर डिस्कस किया, आइटरेटिव वे से हम Recursion इसलिए फॉलो करते हैं ताकि वो कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस कर सके। तो रिकर्सिवली हम नंबर्स को असाइन कर रहे होंगे, ठीक है, और जहाँ पर हमें कंप्लीट सोल्यूशन नहीं मिल रहा होता है तो हम बैक ट्रैक करके उन जो वैल्यूज़ को यहाँ पर, जो भी वैल्यूज़ हमने यहाँ पर असाइन की होगी, हम उसे दोबारा से ब्लैंक करेंगे, ठीक है, और उसके बाद सेकंड वे से यानी सेकंड अप्रोच के साथ दोबारा से वैल्यूज़ असाइन करके चेक करेंगे। और ये प्रोसेस उस वक्त तक होता रहेगा जब तक हम सक्सेसफुली इसे कंप्लीट ना कर सकें। क्या ऐसा मुमकिन है कि कोई एक ऐसा हमें ये नाइन बाई नाइन का ग्रिड दिया जाए जिसका सोल्यूशन पॉसिबल ना हो, यानी नो सोल्यूशन हो? जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है। इसकी एग्जांपल वैसे ही है कि जब हम एन क्वीन प्रॉब्लम को सॉल्व किया करते थे तो हमें आ, इस तरह से ग्रिड दी जाए या क्वांटिटी ऑफ क्वीन ज़्यादा दे दी जाए जो कि बॉक्सेस से ज़्यादा हो, तो हम उसे असाइन नहीं कर पाएंगे, राइट? होप यू अंडरस्टैंड कि Sudoku क्या है और वो किस तरह से वर्क करता है। अब अगर लॉजिकली कोड के एस्पेक्ट से देखें तो जब आप वैल्यूज असाइन कर रहे होंगे तो वो एक ट्री को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, यानी उसकी ग्रोथ और उसकी वर्किंग एक ट्री को फॉर्म कर रही होगी। कैसे? फॉर एग्जाम्पल, एक हमें नाइन बाई नाइन का एक Sudoku ग्रिड दिया गया है। According to the basic definition कुछ ग्रिड्स में वैल्यूज असाइन होंगी, कुछ में नहीं होंगी, और हमें रूल्स को फॉलो करना है कि हम यहाँ पर जो वैल्यूज लिखेंगे वो सेम रॉस एंड ना सिर्फ कॉलम में ना हो, बल्कि जिस थ्री बाई थ्री के सब ग्रिड में मौजूद हो वहाँ पर भी उसके अलावा वो वैल्यूज नहीं होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि यहाँ मैं वन लिख सकता हूँ? जी नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि वो रॉज एंड कॉलम में ऑलरेडी है, ठीक है, रॉ में भी मौजूद है। अगर रॉ में नहीं भी होता तो इस थ्री बाई थ्री में ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद है। चलें ठीक है। क्या मैं टू लिख सकता हूँ? नहीं, रॉ पे भी मौजूद है और यहाँ पे भी मौजूद है। क्या मैं थ्री लिख सकता हूँ? थ्री भी नहीं लिख सकता क्योंकि वो रॉ में और ग्रिड पे भी मौजूद है। What about the four? अगर मैं यहाँ पे फोर को देखूँ तो फोर इसी रॉ पे मौजूद है, ठीक है, ये देखो फोर यहाँ पर मौजूद है। तो अब बच गई वैल्यूज फाइव, तो क्या मैं फाइव लिख सकता हूँ? जी बिल्कुल लिख सकते हैं। तो पहली वैल्यूज पर जब फाइव लिखा गया तो अब हमारे पास जो ब्लैंक स्पेस यहाँ पर मौजूद है वो है वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है, इसे मैं सर्कल कर देता हूँ, ये हमारे ब्लैंक स्पेस है। तो अब फाइव के बाद इस वन पर कौन सी वैल्यूज आनी चाहिए उसकी पॉसिबिलिटीज यहाँ पर देखी जाएगी behalf of the recursive way. Recursive way पर मैं चेक कर रहा हूँ कि फाइव पर अगर मैं एट असाइन करता हूँ फाइव के बाद इस जगह, इस जगह, तो उसके बाद फर्दर पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती है? मैं जो सेकंड पोजीशन है उस पर सेवन लिख सकता हूँ, फिर थर्ड पर फोर्थ लिख सकता हूँ, फिर फोर्थ पे नाइन नाइन लिख सकता हूँ सेवन के बिहाफ पर, और अगर एट के बाद नाइन मैंने यूज़ किया तो मैं सेवन लिख सकता हूँ। ये एक सब ट्री है या सब ग्राफ है, ठीक है, जिसमें असाइनमेंट हो रही है वैल्यूज की। अगर सेकंड ट्री को, second part of the tree को देखें तो यहाँ पर अगर मैं इस फर्स्ट ब्लॉक में वन की जगह पर नाइन यूज़ करता हूँ तो ये उसकी सब ट्री बनती है। तो ये पॉसिबिलिटीज़ बता रही है कि किस तरह से वैल्यूज असाइन हो सकती हैं, ठीक है। अब ये रिकर्सिव वे पर बार बार काम होता रहेगा, ठीक है, जब तक कि हम बेस्ड ऑन द रूल इन तमाम को फुलफिल ना करें। सेम स्ट्रेटजी पे यहाँ पर उसी ग्रिड को मजीद एक्सप्रेस करके दिखाया जा रहा है कि 5 से 8, 8 से 9 और 7, ये पॉसिबिलिटीज हमने फर्स्ट ट्री पर रिप्रेजेंट की और फिर 7 से ये चीज़ें मजीद ब्रेक डाउन। अब देखो रिकर्सिवली वे पे यहाँ पर फ्लो दिखाया जा रहा है कि अगर मैं 5, ठीक है, और फिर 8, फिर 9 और 7 यूज़ करके यहाँ पर आता हूँ तो इस पॉसिबिलिटीज़ को 3 से 5, 3 से 9 और 3 से 7 कर सकता हूँ, या 9 से 7 कर सकता हूँ और फिर 5 से 7 कर सकता हूँ। लेकिन अगर मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ और सक्सेसफुली हम इस सोल्यूशन को यहाँ पर फाइंड नहीं कर पा रहे हैं तो हम बैक ट्रैक कर कर वापस आते जाते हैं। तो इस Backtracking से फ़ायदा ये होगा कि जहाँ जहाँ पर हमने वैल्यूज़ लिखी हुई होंगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने 3 लिखी है तो मैं इसे डिलीट करके ब्लैंक करूँगा और दोबारा से वैल्यूज़ की असाइनमेंट करूँगा। क्यों? क्योंकि इस ग्रेड पे मुमकिन है कि अगर मैं 3 यहाँ पर यूज़ करूँ तो वो पॉसिबल ही ना हो, और बिल्कुल ऐसे ही है क्योंकि 3 ऑलरेडी ही इस ग्रेड के सब पार्ट में मौजूद है 3 बाय 3 के अंदर, ठीक है, तो जो कि पॉसिबल नहीं। तो भी अंडरस्टैंड कि बेसिक लॉजिक क्या है Sudoku की और वो किस तरह से वर्क करता है। कोड पे चलते हैं और कोड पे बेसिक पॉसिबिलिटीज़ को समझ लेंगे कि एक्चुअली इन्हीं लॉजिक्स को, रूल्स को हम वहाँ पर कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं और किस तरह से रिकर्सिव और Backtracking का कॉन्सेप्ट वहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है। ओके जी, अ, सबसे पहले, अ, हमने एक फंक्शन बनाया है जिसका नाम प्रिंट ग्रिड है। वेरी सिंपल, ये एक फंक्शन टू डी वैल्यूज़ लेगा नाइन बाई नाइन का और उसे टू, अ, जो लूप्स हैं, क्योंकि ये टू डी एरे, इसकी जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ ये है कि ग्रिड जो एरे आपने दिया होगा वो रॉज एंड कॉलम के बिहाफ पर प्रिंट हो जाएंगे। हर एक लाइन के बाद लाइन टर्मिनेट होगी, यानी नाइन बाई नाइन की वैल्यूज डिस्प्ले कर देगा। That's very simple. असल लॉजिक हमारी शुरू होती है सॉल्व Sudoku से और एक बोल वैल्यूज रिटर्न करता है। क्यों? क्योंकि अगर आपने Sudoku की इनिशियल ऐसी वैल्यूज दी जो ऑलरेडी रॉन्ग है, फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि कुछ तो वैल्यूज आप वहाँ पर लिख कर देते हैं, अगर वो ऑलरेडी रॉन्ग है तो हम कहीं किसी तरह भी 1 से 9 तक की वैल्यूज इस्तेमाल करके उसे सॉल्व नहीं कर सकते। तो या तो based on your input values solve Sudoku true return करेगा या फिर फॉल्स रिटर्न करेगा। ओके, समझते हैं। देखिए सबसे पहले आ, मैंने इस फंक्शन को जब कॉल किया तो अपनी इनपुट वैल्यूज इसमें दे दी, ठीक है, जो क्वेश्चन में दिया गया था। फिर हमने एक पेरेंट लूप का इस्तेमाल किया जो रॉ की वैल्यू को 0 से लेकर 9 तक चलाए, ठीक है। अगर मैं 0 से 8 कहूँ तो 9 ही वैल्यू होती है, ये पेरेंट लूप है। फिर इसके इनर साइड पर मैंने कॉलम को एंटरटेन किया, रॉ के रिस्पेक्ट से कॉलम को एंटरटेन किया। अब जब मैं इनर लूप के अंदर आया तो मैंने कहा कि जो ग्रिड के rows and column, rows and column का मतलब ये हुआ कि 0 और फिर ये 0 चलेगा, और हम जानते हैं कि इनर साइड कंप्लीट चलता है पेरेंट के मुताबिक, तो 0 1, ठीक है, फिर 0 2, फिर 0 3, 0 4, इस तरह से वैल्यूज चलती रहेगी। और वो क्या चेक कर रहा है कि अगर ग्रिड की वैल्यूज ऑलरेडी असाइंड है 0 तो इसका मतलब प्रोग्राम में या प्रोग्राम के रिस्पेक्ट से ये हुआ कि क्वेश्चन में उसकी वैल्यूज असाइन नहीं। वैसे अभी हमने पीपीटी पे ब्लैंक देखा था तो ब्लैंक को मैं 0 से इनिशिएट कर सकता हूँ, ठीक है। चेकिंग की गई, अगर कहीं पर वैल्यू 0 मिल जाती है तो इसका मतलब है we need to fill it.
अब हमने क्या किया, try filling the empty cell with the numbers from 1 to 9। अब मैं 1 से 9 तक की वैल्यूज उसमें सेट करूंगा क्योंकि we are not sure about that कि कौन सा नंबर उसमें राइट वे पर होगा, ठीक है। इनर साइड पे लूप में मैंने एक तीसरा लूप यहाँ पर बनाया है, ठीक है, जो हर एक सेल के अंदर वैल्यू सेट कर रहा है कि अगर वो ब्लैंक है तो तुम कौन सी वैल्यू। जैसे ही मैं इनर लूप में आया तो उसकी वैल्यूज 1 से लेकर 9 तक चल रही है, तो 1 से 9 का मतलब है कंप्लीट रॉज एंड कॉलम की वैल्यू। मैंने एक वेरिएबल बनाया है इस सेफ के नाम से जो इनिशियली ट्रू है, ठीक है। Check if it's safe to place num at the current safe, और ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाया गया है ताकि हम ये चेक कर सकें कि जिस सेल पर मैंने वैल्यूज को असाइन किया है is it a safe और नॉट, जो वैल्यूज वहाँ पे लिखी। Check if num already exist in the current rows and column. अब मैंने एक रॉज, एक और लूप यहाँ पर बनाया जो आई की वैल्यू को 0 से लेकर लेस देन एन तक चल रहा है, विच मीन 9 तक चल रहा है। अब मैंने कहा कि अगर ग्रिड की वैल्यू रॉ के उस लिंक के बराबर है, यानी रॉ का मतलब ये हुआ कि इस वक्त रॉ की वैल्यू यहाँ पर देखो क्या है, रॉ की वैल्यू 0 और पेरेंट के मुताबिक चाइल्ड कंप्लीट चलेगा, तो 0 आई, तो 0 आई का मतलब ये हुआ कि फर्स्ट रॉ के फर्स्ट कॉलम के अंदर वैल्यूज 0 है, तो 0 0 0 1 0 2 0 3 इस तरह से वैल्यू चलती है। अगर किसी भी रॉ के ग्रिड में वैल्यूज जो बराबर है नम के, और नम का मतलब है 1 है, ठीक है, क्योंकि मैं 1 से 9, अभी इनिशियली यहाँ पर क्या हो रहा है इस लॉजिक, हर एक ग्रिड में वैल्यूज पुट की जा रही है और देखा जा रहा है कि वो सेव हो गए हैं, ठीक है। पहली वैल्यूज 1 पुट की गई और देखा गया कि 0 0 में नम है, ठीक है, या फिर चेक करो कि grid I column equal to num है। अब मैं रॉ को भी देख रहा हूँ और कॉलम को भी देख रहा हूँ। अगर आप कॉलम की लॉजिक देखो तो ये हो गया 0 और कॉलम की वैल्यूज कंप्लीट चलेगी क्योंकि ये इनर साइड पर ठीक, बिल्कुल इसको अंडरस्टैंड करना है इसकी बेसिक लॉजिक को, क्योंकि असल काम यहीं पर होता है। हमने पहले रॉ की वैल्यूज को एंटरटेन किया, ठीक है, एक एक रॉस की वैल्यूज को लेके, और उसके साथ साथ मैं कॉलम को भी चेक कर रहा हूँ क्योंकि दोनों जगह वैल्यूज को हमें असाइन करना है। अब जब ये दोनों में से एक चीज़ भी ट्रू हो गई तो मैंने कहा कि इस सेफ को फॉल्स कर दो, ठीक है, और वहां से क्या कर दो, ब्रेक कर दो। अब यहाँ पर ब्रेक करने की वजह क्या है, तो इसकी इनिशियली वजह यही है कि check if num already exist in a current rows and column. अगर नम ऑलरेडी मौजूद होगा तो इसकी तो ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि अभी हमने लॉजिक में यही देखा कि अगर इस रॉ में या इस कॉलम में ऑलरेडी असाइन होने वाली इस वैल्यूज पहले से मौजूद है, यानी फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर 4 लिख रहा होता तो 4 ऑलरेडी मौजूद है, तो ऐसा है तो हमें ये तो चीज़ करनी ही नहीं है ना, हमें तो यहाँ से आउट हो जाना है क्योंकि ये वैल्यूज मुझे नहीं चाहिए। तो मैंने इसीलिए दोनों चीज़ें यहाँ पर चेक करके ये कहा कि अब जो वेरिएबल जो इस सेफ के नाम से बूल था, जो इनिशियली ट्रू था, मैंने उसको फॉल्स किया और लूप को ब्रेक करके बाहर आ गया। क्या, क्योंकि ये वैल्यूज़ यहाँ पर एक्सेप्टेबल नहीं है। इसी तरह से कंटिन्यूसली 1 से 9 तक की वैल्यूज़ चेकिंग होगी और जहाँ पर उसको वैल्यू सेव मिलेगी वही उस दफ़ा ही उसमें जा सकेगा, वरना वो ब्रेक होकर आउट हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इस लूप के बाहर चेक करूँ तो सेफ की जो इस सेफ वेरिएबल है वो ट्रू ही होगा, ठीक है। अब हम ट्रू को चेक कर रहे हैं, if num is safe to place recursively try solving the rest of the puzzle, यानी अगर मैंने यहाँ पर फाइव लिया है तो ये राइट है, तो जब ये राइट है तो रिकर्सिवली मुझे क्या करना है, नेक्स्ट एम्प्टी स्पेस के लिए भी इन्हीं वैल्यूज़ को सॉल्व करते रहना है, ठीक है। और हमने ऐसे ही करना है। तो इसके लिए हमने क्या कहा कि अगर इस सेफ ट्रू है तो ग्रिड रॉज एंड कॉलम, अब ग्रिड रॉज एंड कॉलम को अगर आप बगौर देखो तो ये वही लूप की वैल्यूज है जो हमने इनिशियली यहाँ पे लिया, ठीक है, रॉज एंड कॉलम की वैल्यूज, ठीक है। रॉ कंप्लीट फर्स्ट आइटरेशन पे कॉलम को कंप्लीट चला, ठीक है, गोइंग टू जूम इन नाउ, ठीक है। तो ग्रिड की वैल्यूज को चेक किया गया, क्या वो नम के बराबर है? जी हाँ, नम के बराबर है। तो दोबारा मैंने चेक फंक्शन कॉल किया कि सॉल्व Sudoku, यानी मैं Recursion यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ इनसाइड द फंक्शन फंक्शन, और मैंने यहाँ पर पास कर दिया ग्रिड, और ग्रिड को पास करने की वजह ये है कि ग्रिड के अंदर टू डायमेंशनल वैल्यूज है, टू डायमेंशनल एरे। तो मैंने दोबारा कॉल किया, अगर इसकी वैल्यू यानी दोबारा से ट्रू आ जाती तो ये ट्रू रिटर्न कर देगा, ठीक है। और ऐसा ही होगा यहाँ पर, क्योंकि इस वक्त जो हम सेफ कंडीशन लेकर चल रहे हैं वो ट्रू है, तो ट्रू के बिहाफ पे क्या होगा, वो कंटिन्यूअसली रिकर्सिवली बार बार आगे वाली वैल्यूज को चेक करता रहेगा और वैल्यूज पुट करता रहेगा, इधर वो रॉज पे हो या फिर कॉलम पे हो, क्योंकि हम टू डी फॉर्मेट पे वैल्यूज को लेकर चल रहे हैं, रॉज भी देख रहे हैं और कॉलम भी देख रहे हैं, क्योंकि दोनों लूप्स हमें इस्तेमाल किए और ये प्रोसेस चलता है। अगर फॉर एग्जाम्पल ये पोजीशन फॉल्स हो जाती, ठीक है, हम देखते हैं कि हम वन से शुरू करते हैं, one column, second, third, fourth, fifth, six, लेकिन सेवन्थ और एट में जाकर या लास्ट वाले नाइन पर जाकर हमें लगता है कि अब यहाँ पर अगर मैं वैल्यूज़ को सेट कर रहा हूँ ना इस जगह पर, ठीक है, इस जगह पर वैल्यूज़ को अगर मैं सेट कर रहा हूँ तो वो वन से नाइन तक में किसी भी लॉजिक के मुताबिक ट्रू नहीं हो पा रही है, यानी इस थ्री बाय थ्री पर सेटिस्फाई नहीं हो पा रही। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर कुछ ना कुछ गलती हो गई या यहाँ पर कुछ गलती हो गई, तो हमें क्या करना होगा, बैक ट्रैक करना पड़ेगा। तो बैक ट्रैक करने का तरीका क्या होगा, जो जो जगह पर मैंने वैल्यूज लिखी है उन तमाम को जीरो कर दूं, इसका मतलब है ब्लैंक कर दूं। तो सेम लॉजिक हमने यहाँ पर अप्लाई की, मैंने कहा कि अगर ये सेफ पोजीशन नहीं हो रही है तो ग्रिड की तमाम वैल्यूज को जीरो साइन करो, and that is said to be a backtracking concept, ठीक है। और उसके बाद, ठीक है, मैं रिटर्न फॉल्स रिटर्न कर जाऊँ, ठीक है। अगर मैं इस ब्रैकेट के अंदर नहीं आ रहा हूँ तो ये जो ब्रैकेट है हमारे पास, इस ग्रिड के मुताबिक मैं फॉल्स रिटर्न करके बाहर आ जाऊँ। और इसका फॉल्स रिटर्न करने का मतलब ये हुआ यहाँ पर कि ये इस ग्रिड ऑफ क्वेश्चन का जो नाइन बाय नाइन आपने दिया है उसका सोल्यूशन पॉसिबल नहीं, ठीक है। अदरवाइज वो वैल्यूज को ट्रू रिटर्न करेगा और आपका सोल्यूशन फाइंड होकर डिस्प्ले पर आ जाएगा, जो कि टू डी फॉर्मेट पे होगा, राइट। होप यू अंडरस्टैंड कि सॉल्व पजल जो है Sudoku जो है वो लॉजिकली किस तरह से वर्क कर रहा है। अब हम मेन पे चलते हैं। मेन पे जाने के बाद मैंने Sudoku के नाइन बाय नाइन ग्रिड को यूजर से लिया, ठीक है, सी इन के जरिए से यूजर ने वैल्यूज दी और उसके बाद मैंने उसे सिंपल डिस्प्ले करा। डिस्प्ले कराने के बाद मैंने कहा कि सॉल्व जो Sudoku फंक्शन है उसको कॉल करके मैंने ग्रिड की वैल्यूज दे दी जो इनपुट पे थी। उसको पास करने के बाद Sudoku पजल सॉल्व लिखा आएगा और उसके बाद प्रिंट हो जाएगा हमारा टू डी ग्रिड। जो टू डी ग्रिड हमने पहले फंक्शन बनाया हुआ था फर्स्ट बिल्कुल टॉप, इसके ज़रिए से सोल्यूशन पॉसिबल हो जाए। लेकिन अगर हमें ये देखते हैं कि जो इनपुट वैल्यूज पास की गई है based on the solve sudoku वो बूल टाइप है, वो फॉल्स होता है, तो लिखा आ जाएगा no solution exist for the Sudoku. Hope you understand. इससे हम एक ऑनलाइन आईडी पर रन करते हैं क्योंकि वहाँ पर पॉसिबली इनपुट लिखना और डिस्प्ले करना आसान है। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा क्योंकि नीचे प्रीव्यू आ रहा होता है तो उसकी विजुअलाइजेशन थोड़ी सी डिस्टर्ब होती है। ठीक, बाकी कोई वजह और नहीं है। ओके, ऑनलाइन आईडी पे मौजूद हूँ, सेम कोड मैंने यहाँ पे पेस्ट करके रन किया। अब हमें नाइन बाई नाइन ग्रेड की वैल्यूज़ यहाँ पर असाइन करनी पड़ेगी। मैंने कॉपी कर रखा है ऑलरेडी ताकि मुझे बार बार टाइप ना करना पड़े। ये इनपुट वैल्यूज़ हैं जो नाइन बाई नाइन पे दी है, जहाँ जहाँ पर जीरो मौजूद है वो ब्लैंक को रिप्रेजेंट कर रहा है। After the number assigning I am going to just click the enter key. तमाम वही जो वैल्यूज़ जो मैंने एंटर की थी वो यहाँ पर डिस्प्ले हो चुकी है और डिस्प्लेड होने के बाद उसका solution based on the main function जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ था कि ये हेडिंग लिखी आएगी और उसके बाद हमारा ग्रिड प्रिंट हो जाएगा। And here it is, your values is print now. तो ये सोल्यूशन हमारा प्रिंट हो गया। क्या ऐसा मुमकिन है कि हम ग्रिड में कुछ ऐसी वैल्यूज़ दें जिसका सोल्यूशन पॉसिबल ना हो? जी बिल्कुल, बिल्कुल ऐसा हो सकता है, लेकिन कैसे? बिल्कुल ऐसा हो सकता है, लेकिन कैसे? इसके लिए हम दोबारा से इसे रन करते हैं और उसके बाद कुछ वैल्यूज़ असाइन करते हैं। लेट्स सी उसमें चेंजिंग करेंगे। तो मैं कुछ वैल्यूज़ को चेंज कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पर भी मैंने दोबारा से एट लिख दिया जो कि पॉसिबल नहीं होना चाहिए। ठीक है, मैंने फोर्सली लिख दिया, एंटर किया एंड लेट्स सी क्या ऐसा मुमकिन है कि कोई ऐसा इनपुट Sudoku दिया जाए जिसका सोल्यूशन पॉसिबल ना हो? जी बिल्कुल मुमकिन है और अभी हमने डिस्कस भी किया। इसके लिए मैं प्रोग्राम को दोबारा रन करता हूँ। मैंने थोड़ी सी चेंजिंग कर ली कि इस सिक्स के साथ जीरो मौजूद था, वहाँ पर भी मैंने सिक्स लिख दिया। Let's see, I am going to hit the enter key and here it is, it's now under process. ये ग्रिड्स के जो रिकर्सिव वे हैं वो इसे सॉल्व कर रहे हैं and last it displayed now no solution exist for the Sudoku puzzle. और वो क्यों नहीं है? क्योंकि आपने इनपुट्स में कुछ ऐसी चेंजिंग या ऐसी असाइन वैल्यूज दी हैं जो Sudoku को based on the rule solve नहीं कर पा। तो होप यू अंडरस्टैंड कि Sudoku की बेसिक लॉजिक क्या थी, वो Recursion और backtracking के कॉन्सेप्ट को कैसे इस्तेमाल करता है और एट लास्ट रिकर्सिवली वे पर हमारे उस मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करके कैसे दे रहा होता है। फिर भी अगर कोई सवाल है, कोई चीज़ समझ में ना आई हो, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। कोशिश करूँगा सवाल से बर वक्त जवाब दे सकूँ। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा ज़्यादा लोगों को शेयर करें और Subscribe नहीं किया हुआ तो ज़रूर करें ताकि इसी तरह की मोटिवेशन बरकरार रहे और मैं आपकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक काम करता रहूँ। नेक्स्ट सेशन पे मिलते हैं। सीधे।